हेलो व्यूअर्स, मेरा नाम है Himanshu Ghangas and welcome back to my YouTube channel H G Trades. Guys, आज की Backtesting की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। रीजन बीइंग क्योंकि हम निफ्टी और बैंक निफ्टी पे काफी बैक टेस्ट कर चुके हैं। आज जो मैं स्ट्रेटजी आप लोगों के लिए लेके आया हूं ये आप स्टॉक्स पे अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज देखते हैं कि आज की स्ट्रेटजी कैसे वर्क करती है और हमारी Backtesting में उसके क्या रिजल्ट्स आते हैं। गाइज आज जो स्ट्रेटजी हम बैक टेस्ट करने वाले हैं इसको बनाया है Anish Singh Thakur ने। ये Booming Bulls चैनल पे स्ट्रैटेजी हमें मिली है और इस स्ट्रैटेजी को आप किसी भी स्टॉक में अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ तीन इंडिकेटर्स को यूज करना है, pivot points, V WAP and stochastics R S I. Guys तीन इंडिकेटर trading view के फ्री प्लेटफॉर्म पे आप इजीली प्लेस कर सकते हो। तो देखते हैं कि इस स्ट्रैटेजी की Backtesting हमारी प्रॉफिटेबल रहती है या नहीं। थ्री इंडिकेटर्स जो यूज करने हैं गाइस, उसमें सबसे फर्स्ट है पिवट पॉइंट। आपको सिर्फ इसकी सेटिंग को चेंज करना है। सेटिंग्स में जाके ट्रेडिशनल को फिबोनाची कर देना और इसके बाद आपको किसी भी इंडिकेटर की कोई भी सेटिंग चेंज नहीं करनी है। गाइस स्ट्रेटजी के रूल्स बहुत ही सिंपल है, मैं आपको एक बार बता देता हूं स्टार्ट करने से पहले। गाइस रूल नंबर वन, आपको टेन फोर्टी फाइव के बाद ही ट्रेड करना है। टेन फोर्टी फाइव से पहले अगर आपको कोई ट्रेड मिलती है तो आपको उसको इनिशिएट नहीं करना है, टेन फोर्टी फाइव तक वेट करना है। सेकेंड रूल ये है कि आपको VWAP देखना है। VWAP अगर प्राइस के नीचे है, मतलब प्राइस VWAP के ऊपर है, तो आपको बाय साइड की ट्रेड्स ढूंढनी है। अगर प्राइस VWAP के नीचे ट्रेड कर रहा है तो आपको सेल साइड की ट्रेड ढूंढनी है। मतलब VWAP एक फिल्टर की तरह वर्क करेगा, ये आपको बताएगा कि आपको बाय ट्रेड इनिशिएट करनी है या सेल ट्रेड इनिशिएट करनी है। इसके साथ ही साथ VWAP as a support resistance भी वर्क करेगा। अब देखते हैं गाइस की स्ट्रेटजी वर्क कैसे करेगी। इसमें आपके पास दो ट्रिगर पॉइंट्स हैं। एक तो है पिवट पॉइंट। पिवट पॉइंट भी आपका ट्रिगर पॉइंट की तरह वर्क करेगा। अगर आपको पिवट पॉइंट का ब्रेकआउट मिलता है तो आपको बाय ट्रेड इनिशिएट करनी है। अगर आपको पिवट पॉइंट का ब्रेकडाउन मिलता है तो आपको सेल ट्रेड इनिशिएट करनी है। और सेम इसी तरह से day high and day low, ये दोनों भी ट्रिगर पॉइंट की तरह वर्क करेंगे। अगर आपको डे हाई का ब्रेकआउट मिलता है तो आपको बाय करना है, अगर आपको डेज लो का ब्रेकडाउन मिलता है तो आपको सेल करना है। Stochastic RSI को आपको जस्ट कंफर्मेशन के लिए यूज करना है। अगर आपने बाय ट्रेड इनिशिएट किया है तो आपको ये देखना है कि ब्लू लाइन रेड लाइन को अपसाइड क्रॉस करे। अगर आपने सेल ट्रेड इनिशिएट किया तो आपको ये देखना है कि ब्लू लाइन रेड लाइन को डाउन साइड में क्रॉस करे। Stochastic RSI का सिर्फ इतना ही काम है, इससे ज्यादा आपको इस पर ध्यान नहीं देना है। इसके बाद है guys target and stop loss. Target आपको प्लेस करना है नेक्स्ट पॉइंट पॉइंट पे, मतलब अगर आपको एक पॉइंट पॉइंट का ब्रेकआउट मिलता है तो उसके बाद नेक्स्ट जो भी पॉइंट पॉइंट होगा आप वहां पे अपना टारगेट रख सकते हो, या फिर आप वन परसेंट स्टॉक की जो भी वैल्यू है उसका वन परसेंट आप टारगेट में यूज कर सकते हो। स्टॉप लॉस के केस में आपको VWAP को देखना है। अगर आपने बाय ट्रेड इनिशिएट किया है तो आपको स्टॉप लॉस VWAP से कुछ पॉइंट्स नीचे रखना है। अगर आपने सेल ट्रेड इनिशिएट किया है तो आपको स्टॉप लॉस VWAP से कुछ पॉइंट्स ऊपर रखना है। तो गाइस इन कंडीशंस को यूज करते हुए multiple entry and multiple exit points बनते हैं, इसीलिए हमने इसको थोड़ा सा मॉडिफाई किया है और जो मॉडिफिकेशन की है मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, then हम स्टार्ट करते हैं अपनी Backtesting. गाइस हमारी मॉडिफिकेशन के अकॉर्डिंग हमें one is to two risk reward ratio maintain करना है। तो मतलब अगर हम वन परसेंट का टारगेट रखते हैं तो हमें पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस रखना है और हमें एक दिन में सिर्फ एक ही ट्रेड लेनी है और टाइम फ्रेम रहेगा फाइव मिनट्स, क्योंकि ये स्ट्रैटेजी फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पे बताई गई थी, इसीलिए हम इस स्ट्रैटेजी को बैक टेस्ट करने के लिए फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम ही यूज करेंगे। तो गाइस अब Backtesting को स्टार्ट करते हैं। हम निफ्टी के तीन मेजर जायंट्स को ले लेते हैं, H D F C bank, Reliance and Infosys. Guys सबसे पहले हम इस स्ट्रैटेजी को H D F C bank में बैक टेस्ट करेंगे। हम स्टार्ट कर रहे हैं ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से।
सभी स्टॉक्स के अंदर हम ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से Backtesting करेंगे। हम सेवन डेज का चेक करेंगे कि लास्ट वन वीक के अंदर ये स्ट्रैटेजी प्रॉफिटेबल रही या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो ये ग्रीन कैंडल है ये टेन फोर्टी फाइव की ही कैंडल है और इस कैंडल का ओपनिंग टाइम था टेन फोर्टी फाइव, मतलब जब ये क्लोज हुई तो it was ten fifty. तो टेन फोर्टी फाइव के बाद इस कैंडल ने डेज हाई को भी ब्रेक कर दिया और साथ ही साथ इस पॉइंट पॉइंट को ब्रेक कर दिया जो है आर थ्री। तो यहाँ पे हमने बाय इनिशिएट किया, वन परसेंट का हमने टारगेट रखा एंड पॉइंट फाइव परसेंट का हमने स्टॉप लॉस रखा। यहाँ पे आप देख सकते हो जो ब्लू लाइन है वो भी रेड लाइन के ऊपर है, मतलब बाय की कंफर्मेशन है। तो यहाँ पे ये ट्रेड इनिशिएट हुई। इसके बाद आप देख सकते हो कि हमें थ्री पॉइंट्स का प्रॉफिट देखने को मिला at the end of the day. इसके बाद नेक्स्ट डे देखते हैं, यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो है ये वाली। इसके बाद प्राइस नीचे आया, यहाँ पे इसने पॉइंट पॉइंट को ब्रेक किया और VWAP के प्राइस नीचे है, तो यहाँ पे हमने एक सेल इनिशिएट किया। आप स्टॉकिस्टिक्स भी देख सकते हो कि ब्लू लाइन रेड लाइन के नीचे है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे सेल इनिशिएट किया। स्टॉप लॉस को रखा हमने point five percent and target को रखा वन परसेंट। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मार्केट साइडवेज हो गई और स्टिल हमें one point four zero points का प्रॉफिट देखने को मिला। नेक्स्ट डे में आप देख सकते हो गाइस कि यहाँ पे VWAP के नीचे प्राइस है, लेकिन पाइवट पॉइंट बहुत दूर है, कोई भी पाइवट पॉइंट इसके पास में नहीं है, लेकिन इसने डेज लो को ब्रेक किया। आप यहाँ पे देख सकते हो ये डेज लो है, डेज लो को ब्रेक कर दिया टेन फोर्टी फाइव के बाद, तो इसीलिए यहाँ पे हमने ट्रेड इनिशिएट किया। पॉइंट फाइव परसेंट का stop loss then one percent का टारगेट। इस ट्रेड में हमारा टारगेट अचीव नहीं हुआ, लेकिन स्टिल हमें नाइन पॉइंट का प्रॉफिट देखने को मिला। नेक्स्ट डे देखते हैं, नेक्स्ट डे हमें यहाँ पे एक बाय का ट्रेड मिला, यह है इलेवन ट्वेंटी फाइव। तो टेन फोर्टी फाइव के बाद हमें यहाँ पे डेज हाई और साथ ही साथ इस पॉइंट पॉइंट जो है पी, इसका ब्रेकआउट देखने को मिला। इसके बाद हमने वन परसेंट का टारगेट प्लेस कर दिया, then stop loss point five percent. यहाँ पे मार्केट ऑलमोस्ट साइडवेज हो गई और at the end of the day हमें minus zero point nine zero points देखने को मिले। इसके बाद नेक्स्ट डे देखते हैं, हम आ गए हैं फर्स्ट अगस्त पे। फर्स्ट अगस्त को हमें यहाँ पे एक बाय ट्रेड मिली। यहाँ आप देख सकते हो ये टेन फिफ्टी फाइव की कैंडल है। टेन फोर्टी फाइव के बाद इस पॉइंट पॉइंट को इसी कैंडल ने ब्रेक किया। VWAP के प्राइस ऊपर है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे बाय ट्रेड इनिशिएट किया। और आप देख सकते हो स्टॉकिस्टिक्स यहाँ पे भी हमें कंफर्मेशन है बाय की, तो यहाँ हमने बाय इनिशिएट किया, वन परसेंट का टारगेट रखा, पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस। इधर आप देख सकते हो कि हमें at the end of the day three point one five points profit में देखने को मिले। इसके बाद नेक्स्ट डे देखते हैं, फाइनल डे है H D F C bank के लिए। यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो गाइस ये वाली रेड। इसके बाद आप ये देख सकते हो इस कैंडल ने, ये कैंडल है इलेवन ए एम की, इस कैंडल ने डेज लो को ब्रेक कर दिया और साथ ही साथ स्टॉकिस्टिक्स में भी आप देख सकते हो हमें क्रॉस ओवर भी मिला है डाउन साइड का, ब्लू लाइन रेड लाइन के नीचे। तो यहाँ पे हमने एक सेल ट्रेड इनिशिएट की, पॉइंट फाइव परसेंट का stop loss and one percent का टारगेट। यहाँ पे भी हमारा टारगेट अचीव नहीं हुआ, लेकिन स्टिल हमें two point eight five points profit में देखने को मिले। सो गाइज इन टोटल हमें twenty six point twenty six points का प्रॉफिट देखने को मिला H D F C bank के अंदर लास्ट सेवन डेज में। अब देखते हैं कि नेक्स्ट स्टॉक में हमें क्या प्रॉफिट या लॉस देखने को मिलता है। अब हम बैक टेस्ट करेंगे Reliance में। यहाँ पे आप देख सकते हो हम ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से ही बैक टेस्ट कर रहे हैं।
टेन फोर्टी फाइव के बाद टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है आप देख सकते हो ये है। टेन फोर्टी फाइव के बाद डे हाई ब्रेक नहीं हुआ, इसीलिए हमने यहाँ पे कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं की। लेकिन इस कैंडल में आप देख सकते हो जो कि है वन थर्टी की, इस कैंडल ने पॉइंट पॉइंट को यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ, ये कैंडल इस पॉइंट के नीचे क्लोज हुई है, ये देखिए ये कैंडल इस पॉइंट के नीचे क्लोज हुई है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे सेल ट्रेड एक इनिशिएट की और आप देख सकते हो कि पॉइंट फाइव परसेंट का ही हमने स्टॉप लॉस लिया है और वन परसेंट का टारगेट लिया है। इस ट्रेड में हमें two point zero two points का प्रॉफिट देखने को मिला। इसके बाद आप नेक्स्ट देखो, next day ten forty five की जो कैंडल है वो है गाइस ये वाली। इस कैंडल के बाद डेज हाई ब्रेक नहीं हुआ, इसलिए हमने कोई लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट नहीं की और शॉर्ट हम इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि हमारे जो लेवल्स है, पॉइंट पॉइंट्स है, वो यहाँ से काफ़ी नीचे है, तो हमें यहाँ पे कोई भी ट्रेड नहीं मिली। इसके बाद नेक्स्ट डे देखते हैं ट्वेंटी सेवन जुलाई को, ट्वेंटी सेवन जुलाई को टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो गाइस ये। इसके बाद यहाँ पे डेज लो ब्रेक नहीं हुआ, लेकिन इस पॉइंट पे जब ये कैंडल ऊपर आई तो यहाँ पे इसने पॉइंट पॉइंट को ब्रेक किया और VWAP के भी ऊपर आ गई, तो इसीलिए हमने यहाँ पे बाय इनिशिएट किया और आप देख सकते हो कि वन परसेंट का हमने टारगेट रखा है और पॉइंट फाइव परसेंट का हमने स्टॉप लॉस मार्क किया। तो इधर आप देख सकते हो कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, हमें एटीन पॉइंट्स का लॉस देखने को मिला है Reliance के अंदर। नेक्स्ट डे देखते हैं गाइस अट्ठाईस जुलाई, अट्ठाईस जुलाई को आप यहाँ पे देख सकते हैं टेन फोर्टी फाइव की ये कैंडल है। इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे इस वाली कैंडल ने अगेन ब्रेकडाउन दिया, पॉइंट पॉइंट के नीचे क्लोज हुई, हमने यहाँ पे एक शॉर्ट क्रिएट किया। शॉर्ट के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ भी हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया है और हमें इस ट्रेड के अंदर minus twelve point six zero points देखने को मिले। इसके बाद नेक्स्ट डे देखते हैं गाइस, H D F C में हमने प्रॉफिट देखा, लेकिन हो सकता है Reliance के अंदर हमें लॉस देखने को मिले। यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो है ये वाली। इसके बाद इस कैंडल ने डेज हाई को ब्रेक कर दिया, इसीलिए हमने एक लॉन्ग इनिशिएट किया। आप देख सकते हो कि बहुत देर तक प्राइस साइडवेज रहा, लेकिन लास्ट मोमेंट पे यहाँ पे देख सकते हो कि शार्प स्पाइक आया और हमें at the end of the day thirteen point five five points का प्रॉफिट देखने को मिला। इसके बाद next day first August, first August को आप देख सकते हो ये कैंडल टेन फोर्टी फाइव पे बनना स्टार्ट हुई थी, इसका ओपनिंग टाइम जो है वो टेन फोर्टी फाइव है। तो उसके बाद इस कैंडल ने डेज लो को ब्रेक किया और साथ ही साथ इसने इस एस वन को भी ब्रेक किया, तो यहाँ पे हमने एक शॉर्ट ट्रेड इनिशिएट किया। Then आप देख सकते हो हमने वन परसेंट का टारगेट लिया एंड पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस। इसके बाद प्राइस साइडवेज हो गया, लेकिन at the end of the day हमें एक डाउन मूवमेंट देखने को मिली और हमें eight point zero five points का प्रॉफिट देखने को मिला। गाइज नेक्स्ट और लास्ट डे Reliance में टारगेट हमारा अचीव होने ही वाला था, लेकिन एंड पॉइंट पे आने के बाद प्राइस में रिवर्सल आया और हमें at the end of the day minus two point eight zero points का लॉस देखने को मिला। यहाँ पे आप देख सकते हो टेन फोर्टी फाइव की कैंडल ये है, इसने डेज लो को ब्रेक किया, इसीलिए हमने एक शॉर्ट इनिशिएट किया, वन परसेंट का टारगेट रखा एंड पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमें minus two point eight zero points का लॉस देखने को मिला। सो गाइस Reliance के अंदर हमें माइनस सेवन पॉइंट्स का लॉस देखने को मिला लास्ट सेवन डेज में। अब चेक करते हैं कि हमारे नेक्स्ट स्टॉक में हमें प्रॉफिट देखने को मिलता है लॉस। हमारा नेक्स्ट शेयर है Infosys. तो गाइज Infosys में भी हम Backtesting ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई से ही कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो टेन फोर्टी फाइव की कैंडल ये वाली है। यहाँ पे इसके बाद इस रेड कैंडल ने एस वन को डाउन साइड में ब्रेक किया, लेकिन हमने यहाँ पे सेल इनिशिएट नहीं किया, रीजन बीइंग क्योंकि प्राइस VWAP के ऊपर है। इसके बाद आप देख सकते हो कि इस कैंडल ने डेज हाई को ब्रेक किया और साथ ही साथ इससे नेक्स्ट कैंडल में पाइवट पॉइंट भी ब्रेक हो गया। तो यहाँ हमने एक बाय इनिशिएट किया, वन परसेंट का target and point five percent का स्टॉप लॉस रखा। यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया जो है minus six point six five points. Next day देखते हैं गाइस। नेक्स्ट डे आप देख सकते हो टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो यहाँ पे है। इस पॉइंट के बाद यहाँ पे are to break हुआ, इसीलिए हमने एक लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट की, वन परसेंट का target and point five percent का स्टॉप लॉस। आप देख सकते हो कि यहाँ पे मार्केट ऑलमोस्ट साइडवेज हो गई, लेकिन हमें at the end of the day three point six zero points का प्रॉफिट देखने को मिला। नेक्स्ट हम आ गए हैं गाइस ट्वेंटी सेवन्थ जुलाई। यहाँ पे आप देख सकते हो इस कैंडल ने टेन फोर्टी फाइव के बाद इस आर थ्री को ब्रेक किया, ब्रेकडाउन हमें देखने को मिला और प्राइस VWAP के नीचे है और स्टॉकेस्टिक्स भी हमें सपोर्ट कर रही है ब्लू लाइन रेड लाइन के नीचे, तो इसीलिए हमने यहाँ पे शॉर्ट किया। शॉर्ट करने के बाद आप देख सकते हो पॉइंट फाइव परसेंट का जो स्टॉप लॉस है वो हिट नहीं हुआ, लेकिन हमारा टारगेट भी नहीं आया और हमें overall zero point eight five points का प्रॉफिट देखने को मिला। नेक्स्ट हम आ गए हैं ट्वेंटी एट जुलाई पे। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमें इस पॉइंट पे टेन फिफ्टी फाइव वाली जो कैंडल है इसमें डेज लो का ब्रेकडाउन देखने को मिला और साथ ही साथ एस टू का भी ब्रेकडाउन देखने को मिला, इसलिए हमने एक शॉर्ट सेटअप इनिशिएट किया। और शॉर्ट सेटअप इनिशिएट करने के बाद आप देख सकते हो कि हमें इसके अंदर two point nine zero points का प्रॉफिट देखने को मिला। सो गाइस अब नेक्स्ट डे आ गया है थर्टी फर्स्ट जुलाई। यहाँ पे आप देख सकते हो जो टेन फोर्टी फाइव की कैंडल है इसने डे हाई को ब्रेक किया, प्राइस VWAP के ऊपर है, लेकिन स्टॉकेस्टिक्स पे आप देख सकते हो कि ब्लू लाइन रेड लाइन के नीचे, इसीलिए हमने यहाँ पे कोई ट्रेड इनिशिएट नहीं किया। इसके बाद इस पॉइंट पे डे हाई ब्रेक हुआ तो हमने एक लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट की क्योंकि ब्लू लाइन रेड लाइन के ऊपर है और प्राइस VWAP के भी ऊपर है। तो यहाँ पे जो हमने लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट की इसके अंदर हमें five point zero five points का प्रॉफिट देखने को मिला। नेक्स्ट हम आ गए हैं गाइस फर्स्ट अगस्त पे। यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो है ये वाली। इस कैंडल के बाद प्राइस ने यहाँ पे इस are to को ब्रेक किया। Are to को ब्रेक करने के बाद हमने एक लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट की because price VWAP के ऊपर है और साथ ही साथ जो स्टॉकेस्टिक्स है उसके अंदर भी ब्लू लाइन रेड लाइन के ऊपर ही है। तो यहाँ पे हमने जो लॉन्ग ट्रेड इनिशिएट की इसमें हमने वन परसेंट का टारगेट रखा एंड पॉइंट फाइव परसेंट का स्टॉप लॉस। इधर भी आप देख सकते हो कि प्राइस में साइडवेज मूवमेंट आ गई और हमें at the end of the day one point zero five points का प्रॉफिट देखने को मिला। अब हम आ गए फाइनल डे पे गाइस। फाइनल डे में टेन फोर्टी फाइव की जो कैंडल है वो है ये वाली। इस कैंडल के बाद आप देख सकते हो इस कैंडल में जो है टेन फिफ्टी फाइव की, इसमें डेज लो ब्रेक हुआ। डेज लो ब्रेक होने के साथ साथ एस वन ब्रेक हुआ, इसीलिए हमने एक शॉर्ट सेटअप इनिशिएट किया। और आप देख सकते हो सेम टाइम पे ब्लू लाइन भी रेड लाइन के नीचे है इस कैंडल में, और सेम इसी टाइम पे आप देख सकते हो कि ब्लू लाइन रेड लाइन के नीचे है, तो इसीलिए हमें यहाँ पे कंफर्मेशन मिली स्टॉकेस्टिक्स की भी। और इस शॉर्ट सेटअप के अंदर हमारा टारगेट आने वाला था, लेकिन प्राइस में रिवर्सल आ गया और at the end of the day हमें one point nine nine points का प्रॉफिट देखने को मिला। गाइस ओवरऑल हमें Infosys के अंदर seven point six five points का प्रॉफिट देखने को मिला लास्ट सेवन डेज में। तो गाइस यहाँ पे हमारी Backtesting कंप्लीट होती है। हमने आपको तीनों स्टॉक्स के अंदर इस स्ट्रैटेजी को बैक टेस्ट करके आपको दिखा दिया है। अब आप कैलकुलेट कीजिए कि इतने पॉइंट सिक्योर करने में क्या हम ब्रोकरेज एंड टैक्सेस को बीट कर पाएंगे? और अगर आपके पास कोई स्ट्रैटेजी है जिसको आप बैक टेस्ट करवाना चाहते हो तो उसके बारे में भी कमेंट्स में जरूर मेंशन कीजिएगा। गाइस thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।